नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्जुन और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों, आज की ये video आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट और मोस्ट यूज़फुल होने वाली है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस video को अंत तक ज़रूर देखना है। हाँ दोस्तों, कई बार ऐसा होता है हमारा फ़ोन खो जाता है या कोई चुरा लेता है और हम उसे ए, वो हमारे पास वो हमें मिल नहीं पाता। लेकिन इस video में दोस्तों बताने वाला हूँ कि आप अपने खोए फ़ोन को या चोरी हुए फ़ोन को कैसे पा सकते हैं, उसकी live location कैसे देख सकते हैं। हाँ दोस्तों, इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप मैं बताने वाला हूँ। हाँ दोस्तों, video को शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसी रिलेटेड video इस चैनल पर मिलती रहती है। और सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन पर क्लिक कर देना, क्योंकि इससे आने वाली फ्यूचर्स में मेरी सभी video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और आप सबसे पहले हमारी video को। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस नई video को और आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने चोरी हुए या खोए हुए फ़ोन को वापस। तो दोस्तों, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है जो गूगल्स की तरफ से है। तो आपको सबसे पहले अपने फ़ोन के Google प्ले स्टोर्स, जैसे आप Google प्ले स्टोर्स में जाते हैं तो आपको सर्च करना होगा सर्च बार में Google, Google find, F I N D, Google find my device. जैसे ऊपर आ जाएगा आप उस पर क्लिक कर लेना है। ये एप्लीकेशन वो है जिससे हम अपने फ़ोन की live location देख सकते हैं कि अभी फ़िलहाल हमारा फ़ोन कहाँ पर है, किसके पास है। मैंने ये ऐप अपने फ़ोन्स में इंस्टॉल की है। दोस्तों मैं बता दूं कि इस ऐप के बारे में आप इसे प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं और जो लेटेस्ट फ़ोन अब मार्केट में आ रहे हैं उनमें ये फीचर्स पहले ही ऑलरेडी फ़ोन्स के अंदर दिया हुआ है। और यदि आपके फ़ोन में ये ऐप, आपके डिवाइस में ये फीचर्स नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और आप अपने फ़ोन को सिक्योर रख सकते हैं। मैंने ये ऐप आपकी इस video को बनाने का मकसद मेरा यही था कि जिनके फ़ोन में ये ऐप नहीं है वो जान ले। तो मैंने ये पहले से इंस्टॉल की हुई है, तो इसे हम ओपन कर लेते हैं। आपको डाउनलोड करना है इसको। ओपन करने के बाद आपको इसमें एक ईमेल आईडी से लॉगिन करना होता है। आप किसी भी जो आपकी ईमेल आईडी है फ़ोन्स में उससे लॉगिन कर लीजिए। चलिए मैं लॉगिन कर लेता हूँ अपनी ईमेल आईडी से।
जैसे मैं इसमें अपनी ईमेल आईडी से फिल्स कर देता हूँ तो कंटिन्यू एज जैसा मेरा नाम आ रहा है टेक्निकल सियोन्स, ये मेरी आईडी है क्योंकि ये मेरा अदर्स चैनल है तो इसलिए आ रहा है। आपको करना क्या है कि कंटिन्यू एज अपने इस पे दिख रहा है टेक्निकल्स या किसी अदर पर्सन्स का, मान लीजिए आपका फ़ोन खो गया है, आपको सबसे पहले क्या करना है, जैसा आपने फ़ोन से लिया है आपको ये ये ऐप उसमें रखना है, परमानेंटली रखना है, आपको उसमें साइन अप कर देना है। और साइन अप करने के बाद मान लीजिए चार दिन के बाद, पाँच दिन के बाद, एक महीने बाद, एक साल के बाद आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या खो जाता है तो ये ऐप आपकी मदद करेगा। फिर आपको क्या करना है दोस्तों कि आपको दूसरे फ़ोन को लेना है और दूसरे फ़ोन में ऐसे ही सेम प्रोसेस करना है, ऐप को डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद आपको उसी ईमेल आईडी से साइन अप कर इसमें लॉगिन करना है जो आप जिसमें आपने जो खोया फ़ोन है आपका, उस फ़ोन में वो ईमेल आईडी थी उस ऐप में, तो साइन इन ए गेस्ट करना होता है। तो चलिए मैं अभी आपको इसमें कंटिन्यू एज अपनी खुद की अभी उसको बताने जा रहा हूँ कि इसमें कैसे साइन अप करते हैं। इसमें एक पासवर्ड करना होता है। आप यदि पासवर्ड भूल गए हो गूगल ईमेल आईडी का तो आप इसे फॉरगेट भी कर सकते हैं और यदि आपको याद है तो आपको इसमें फिल कर देना है। तो दोस्तों ये भी पासवर्ड गलत बता रहा है, चलिए मैं एक बार और ट्राई कर लेता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये हमारा पासवर्ड सही हो गया है और अब ये ओपन हो चुका है। जो एक आपके पास एक परमिशन आएगी, आपको उसे एक्सेप्ट करना है, इसको आप रीड कर लेना है। इसमें क्या लिखा है, इसमें लिखा है by using the my find my device service you allow Google to use location data, device information and connection events to locate your device and access device location in approximate and may not always be accurate. मतलब आपको लोकेशन जो डिवाइस इंफॉर्मेशन है वो इसके को एक्सेप्ट करनी होगी, then जब भी आपको ये शो करेगा। इस ऐप में जैसे आप साइन अप कर लेते हैं तो ये ऐप आपके फ़ोन्स की एसेसरीज, आपकी बैटरी, आपका डाटा, आपका लोकेशंस दिखा देगा कि आपका फ़ोन्स कहाँ पर है। आप अभी देख रहे हैं कि जो मेरी ये लोकेशन है आपका ये दिखा रहा है फ़ोन की, यहाँ पर ये फ़ोन है। हाँ दोस्तों, इसमें आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हैं वो सब दिखा देगा। आपका फ़ोन की बैटरी कितनी परसेंटेज है, 99% है। कौन सा सिम चला रहे हैं इसमें सब आ रहा है, जियो। अभी आपका फ़ोन किस में आपको यहाँ पर आप देख रहे होंगे, नीचे लिखा हुआ है प्ले साउंड। हाँ दोस्तों, प्ले साउंड लिखा हुआ है, इसका मतलब है आपका फ़ोन अभी जब जैसा कोई कॉल करता है तो वो साइलेंट ना होकर साउंड पर है। अभी आप नीचे लिखा हुआ है सिक्योर डिवाइस, अभी इस पर ताला लगा हुआ है, यानी ये सब सही सभी तरीके से सिक्योर है। आप यदि इसे इरेजर यानी हटाना चाहते हैं डिवाइस को, तो दूसरी ऐड करना चाहते हैं तो वो हो जाएगा। इसमें एक और फ़ोन है, ये इसी ईमेल आईडी पे मेरा दूसरा फ़ोन से, ये उसकी लोकेशन अभी देख रहा है, कॉन्टैक्टिंग डिवाइस दिखा रहा है अभी, क्योंकि वो मेरा फ़ोन उधर दूर डैमेज हो गया था, मतलब अभी चल रहा है, शायद स्विच ऑफ पड़ा होगा, इसीलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। देखिए ये आ गया है। अब इसमें ये दिखा रहा है कि last seen yesterday six twenty nine minutes पर ये इसकी लोकेशन मतलब लास्ट सीन देखा गया था। ये अभी साउंड पर है, सिक्योर है, और मतलब इसमें कौन सा फ़ोन है आप देख सकते हैं, ओप्पो ए सेवन। और दोस्तों आप साथ ही उस फ़ोन का यदि आपके पास बिल्स खो गया हो या आप उसका ई एम आई नंबर चेक करना चाहते हैं तो आपके सामने ई एम आई नंबर भी ओपन हो जाएगा। हाँ दोस्तों, ये सब इसमें आपकी और लास्ट सीन इसमें दिखाएगा पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस, ये सभी आपके एम आई नंबर से, मॉडल्स नंबर है, ये सब आपको दिखा देता है। और ये मेरा फर्स्ट वाला जिसमें मैंने अभी साइन अप किया हुआ है, ये वो फ़ोन है रेनो सिक्स, ये फ़ोन। तो दोस्तों ये बहुत ही यूज़फुल ऐप है, आप इसे अपने फ़ोन्स में हर वक्त इसे इंस्टॉल करके रखें। कब क्या हो जाए कुछ पता नहीं, आपका फ़ोन किस टाइम पे चोरी हो जाए या खो जाए, और आपको घबराने की ज़रूरत नहीं यदि आपने ये डिवाइस, ये एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल की है। हाँ दोस्तों, तो दोस्तों आशा करता हूँ आपकी ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है मोस्ट, तो आप हमें कमेंट करके अपनी राय को बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार।